तैस्ती यामी अस्सलाम उलाइकाम कैसे हैं आप सब कुकनोलजी में आपको खुश्याम दीद आज मैं आपके लिए गाई हूँ लहुर के काली मिर्च वाले मुर्ग चने जिसे खुई वाले चने भी कहते हैं इस रेस्पी से बेहत लजीज चने बनेंगे जो आप नाश्ते मे प्राठों के साथ एंज्वाए कर सकते हैं स्टेप आइ स्टेप रेस्पी है वीडियो एंड तक देखिएगा आदा कप ऑईल लेना है इसमें एड़ करूंगी एक चाय का चमच काली मिरच एक बादियान दारचीनी थोड़े से लॉंक्स आठ नूस अबस अलाइची एक स्मोकी फलेवर के लिए एक खाने का चमच आड़ करूंगी धड़ा मिरच इसको थोड़ा सा फ्राइ करना है ऑईल में इसका बड़ा मज़े का स्मोकी फलेवर आएगा जलाना नहीं है थोड़ा सा पानी आड़ करूंगी इसमें ताके जले नहीं दो बड़ी साइज के प्यास को मैंने इस तरह से पेस्ट बना लिया है इसको अब अच्छे तरीके से मैं फ्राइ करूंगी अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें और वीडियो को लाइक करें दो खाने के चमच इसमें एड़ किये लेसन अदरग का पेस्ट खुश्भू आने तक इसको अच्छे तरीके से फ्राइ किया आदा गिलो चिकन एड़ की पांच-छे मिनट के लिए हाई फ्लेम पे कूप किया अब इसमें जाएगा एक खाने का चमच साबत जीरा एक खाने का चमच धनिया पाउडर और दो चाए के चमच इसमें नमक आड़ करूँगी साथ-अट सबस मिर्चों को क्रश करके आड़ किया पांच-छे मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनके अच्छा सा मसाला रेड़ी करना है काली मिर्च पाउडर एंड पे आड़ करूँगी वरना मुर्क चनों का कलर खराब हो जाएगा एक कप दही फ्हेंट के अड़ किया तीन चार मिनट के लिए मजीद हाई फ्लेम पे कुकिया दो कप चने मैंने पहले ही बॉइल कर लिये थे आधी कप चनों का पेस्ट रड़ी करके अड़ किया और साथ ही बागी डेड़ कप जो चने हैं अड़ कर दिये एक कप पानी अड़ किया जिन में चने बॉयल किये थें वही पानी अड़ कर दिये अगर आपने मीठा सोड़ा अड़ करके चने बॉयल किये तो फिर वो पानी नहीं यूज कर सकते हैं 30 मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पे कुक किया देखें बहुत ही जबरदस चने रेडी हो चुके हैं अब इस स्टेज पे मैं इसमें दो चाय के चमच काली मिरच अड़ करूँगी अगर मैं शुरू में भूनते हुए मसालों में काली मिरच अड़ करती तो सारा कलर खराब हो जाना था इसलिए काली मिरच पाउडर बिल्कुल एंड पे अड़ करना है और पानी भी आप अपनी मरजी से अड़ करें अगर आपको ज़्यादा पतले पसान दें आप ज़्यादा पानी आड़ कर सकते हैं सिर्फ दो मिनट के लिए मजीद कवर करके लो फलेम पे कुकिया देखें जी माशाला बहुत ही जबरदस काली मिरच के मुर्क चने रेड़ी है रेस्टूरेंट्स में तो इन में बहुत ज़्यादा ओइल डलता है मैंने वो एड़ नहीं किया उपर से मैंने देशी की मेल्ट करके एड़ कर दिया इसका बहुत ही जबरदस फ्लेवर आएगा कुमेंट करके अपना फीड़ बैक जरूर देजिएगा उमेद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए अला हाफेज